आप व्यवसाय के छेत्र में, बिजनस फील्ड में, मार्केटिंग में, सेल्स में, एड्मिनिस्ट्रेशन में, मैंनेजमेंट में नौकरी पाना चाहते हैं, यानी कार्पोरेट छेत्र में सफलता पाना चाहते हैं, तो क्या करेंगे? कार्पोरेट छेत्र का जो स्वामी है वो है बुद्ध, तो कार्पोरेट छेत्र में सफलता पाने के लिए बुद्ध की भूमिका महत्वपूर हैं, इसके अलामा अगर इसमें फाइनेंस भी आ गया, तो इसमें ब्रिहस्पती की भूमिका भी आ जाती हैं, आप कार्पोरेट स सलाह लेकर के नियमित रूप से भगवान गणेश की उपासना करिये सबसे अच्छा होगा कि गणपती अथर्व शीर्स का पाठ करें रोज करें तो बहुत अच्छा नहीं तो बुद्धवार और शुक्रवार को तो करें ही अगर आप ऐसा करें अपना प्रयास जारी रखें तो कार्पोरेट सेक्टर में आपको नौकरी की सफलता अवश्य मिलेगी मीडिया के क्षेत्र में, फिल्मी दुनिया में, ग्लैमर में, एड़टीजमेंट में इन क्षेत्रों में अगर आप नौकरी चाहते हैं तो क्या उपाय करें इस क्षेत्र में मुख्य रूप से बु हस्पती की भी हो जाती है, इस छेत्र में नौकरी अगर आप चाहते हैं तो मुख्यता शुक्र और बुद्ध को मजबूत करियेगा, सलाह ले करके एक ओपल और पन्ना, ये दोनों पहने, सलाह ले करके, और जितना संभव हो भगवान शिव की उपासना करें, रोज सुबह शाम 108 बार नमः शिवाय का जब करें और शिवजी से प्राथना करें, अगर आप ऐसा नियमित रूप से करें, तो मीडिया के खेत्र में, ग्लैमर वर्ल्ड में, एडवर्टीजमेंट में, क्रियेटिव खेत्रों में आपको सफलता अवश्य मिलेगी, देखिए, आप किसी भी खेत्र में नौकरी करते हों, आप टेकनॉलजी में हों, आप मीडिया में हों, आप टीचिंग प्रोफेशन में हों, आप कार्पोरेट खेत्र में हों, नौकरी के पीछे, जो सेंट्रल प्लैनेट है, जो मुख्य ग्रा है, वो शनी है, अब अगर आप शनी देव को अनकूल रखते हैं शनी संबंधी उपाय नियमित रूप से करते हैं तो आपकी नौकरी कैसी भी हो, किसी भी क्षेत्र की हो आप नौकरी में सफलता जरूर पाएंगे उसके लिए तीन उपाय नियमित रूप से करिए जो लोग भी नौकरी करते हैं और नौकरी में उन्नती करना चाहते हैं उन्हें तीन उपाय निश्चित रूप से करने चाहिए पहला उपाय रोज शाम को 108 बार शनी मंतर का जप करिए शाम को नहीं कर पाते, रात में करिए लेकिन रोज शनी मंतर का जप ओम शंग शनेश्चराय नमह रोज शाम को या रात को 108 बार जपिए हर शनीवार को पीपल के व्रिक्ष के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाईए और इसके बाद निर्धनों को कोई भी गरीब व्यक्ति हो उसको खाने पीने की चीज़ का दान करिए ऐसा हर शनीवार की शाम को करिए और तीसरा काम ये है कि एक लोहे का छला राइट या लेफ्ट दाहिने या बाएं हाथ की मध्यमा अंगुली में शनीवार की शाम को पहन लीजिए अगर शनी संबंधी ये उपाए आप लंबे समय तक करते रहेंगे तो आपकी नौकरी बेहतर चलती रहेगी और नौकरी में सफलता की अच्छी संभावनाएं आपके लिए जरूर बनेंगी और जिनको बार-बार नौकरी में बाधाएं आती हैं या बार-बार नौकरी में उतार चड़ाव रहता है उनके लिए ये उपाए करना विशेश लाबकारी होता है अच्छी से जड़े हर सवाल का जवाब डाउनलोड कीजिए अच्छी तक एप और चिटकी में जड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट एस्टॉलोजर से